Bihar board से जितने भी स्टूडेंट्स मैट्रिक या इंटर की बोर्ड परीक्षा 2022 में देंगे तो आपके परीक्षा की एक एक प्रक्रिया को समाप्त करते हुए लगभग परीक्षा के घड़ी आपके काफ़ी निकट आ चुका है। ऐसे में परीक्षा की सबसे शुरुआत प्रक्रिया होता है आपका रजिस्ट्रेशन, तो आप जानते हैं आपका रजिस्ट्रेशन भी हो चुका है और उसके साथ साथ आपको ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड भी आपकी स्कूल कॉलेज में इस समय मिल रहा है, तो वहाँ से आप प्राप्त कर लिए होंगे। उसके साथ साथ दूसरा सबसे प्रमुख चरण होता है जिसे हम बोलते हैं एग्जामिनेशन फॉर्म भरना, और जब परीक्षा फॉर्म भराता है तो ये संकेत देता है कि इसके बाद अब कोई भी स्टेप नहीं बचा है, अब सिर्फ आपका एडमिट कार्ड आएगा और उसके बाद आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम देने जाना पड़ेगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले कुछ विगत सालों का ट्रेंड देखा जाए तो Bihar board का मैट्रिक और इंटर का बोर्ड परीक्षा हमेशा फरवरी माह में कंडक्ट हो जाता है। लेकिन यहाँ पे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब आपका फॉर्म भरा चुका है और आपके एडमिट कार्ड जारी होने से पहले बीच में एक, में एक बड़ा ही महत्वपूर्ण स्टेप होता है जिसका नाम है सेंटअप परीक्षा। तो आज के इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल जानकारी देंगे कि आखिर में Sent up exam 2022 है क्या, इसके लिए कैसे प्रश्न पत्र आएंगे, सिलेबस क्या है सेंटअप परीक्षा 2022 का, सेंटअप परीक्षा में हम भाग नहीं लेते हैं या फेल कर जाते हैं तो क्या होगा, क्या सेंटअप परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड भी जारी होता है और सेंटअप एग्जाम की तैयारी आपको कैसे करना है और सेंटअप परीक्षा 2022 कैसे होगा। अगर ये सभी प्रश्न आपके भी मन में चल रहा है तो आज का ये वीडियो अंत तक देखिए, आपके एक एक प्रश्न का जवाब मिल जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि ये सेंटअप परीक्षा आखिर में क्या होता है। सेंटअप परीक्षा से पहली बार परिचय Bihar board कराया था 2021 बोर्ड परीक्षा में। सबसे पहली बार सेंटअप एग्जाम लिया गया था आपके 2020 में 2021 बोर्ड परीक्षा के लिए, और दूसरा सेंटअप एग्जाम आप सभी छात्रों को देना है जिनको 2022 में एग्जाम देना है, और आपका सेंटअप एग्जाम होगा सेंटअप परीक्षा 2021 अर्थात कि 2021 में। सेंटअप परीक्षा क्या है तो सेंटअप परीक्षा एक टेस्ट एग्जाम है जो पहले स्कूल में होता था, सिर्फ वही है, लेकिन इसका थोड़ा सा प्रारूप बदल दिया गया है कि इसका प्रश्न पत्र और आपके ओएमआर सीट खुद Bihar board ओरिजिनल सेट करके भेजता है। और इस परीक्षा का एकमात्र उद्देश्य होता है कि छात्रों को पहले से जानकारी दिया जाए कि ऐसे प्रश्न पत्र आपको बोर्ड में आएंगे और उसके साथ साथ बोर्ड परीक्षा इसी रूप में आयोजित होगा। अर्थात कि यूं कहा जाए तो आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा का रिहर्सल कराना चाहता है सेंटअप एग्जाम के माध्यम से Bihar board आपके स्कूल के स्तर पे। इसे आप एक स्कूल के स्तर पे आयोजित होने वाली टेस्ट परीक्षा समझ सकते हैं, लेकिन टेस्ट परीक्षा में और इसमें इतना ही डिफरेंस है कि इसका प्रश्न पत्र बिल्कुल ओरिजिनल Bihar board सेट करके भेजता है। अब बात करते हैं कि कैसा प्रश्न आएगा Sent up exam 2022 का। तो देखिए सेंटअप एग्जाम का यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सेकेंडरी सेंटअप एग्जामिनेशन 2020, अर्थात कि ये हुआ था 2021 के बोर्ड परीक्षा के लिए, और आपका आएगा तो यहाँ पे लिखा रहेगा सेकेंडरी सेंटअप एग्जाम यहाँ पे 2021, तो आपका 2022 का हो जाएगा। और ये है आपके क्लास टेंथ के सामाजिक विज्ञान का क्वेश्चन पर। देखिए बिल्कुल ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि यही जानकारी देना चाहता है Bihar board पहले ही आपको कि इस साल ऐसे प्रश्न पत्र आएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 2020 का ये प्रश्न पत्र है। और इसी तरह इंटर के सेंटअप एग्जाम की बात करें तो देखिए इंटर का सेंटअप एग्जाम का प्रश्न पत्र इस रूप में आता है। इंटरमीडिएट सेंटअप एग्जाम 2020 इस साल होगा तो यहाँ पे लिखा रहेगा 2021।
और बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न पत्र आपको देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं कि सेंटअप एग्जाम का सिलेबस क्या है। तो जो आप matric inter का बुक पढ़ रहे हैं, जो 2022 बोर्ड परीक्षा का आपका सिलेबस है, सेम वही सिलेबस रहता है सेंटअप एग्जाम का। और यहाँ पे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 100% सिलेबस है, जैसे फाइनल बोर्ड परीक्षा में आपके बुक के सभी चैप्टर से प्रश्न आता है, वैसे ही सेंटअप एग्जाम, क्योंकि उसी का रिहर्सल है, उसी का एक समझिए डेमो एग्जाम है, तो इसीलिए यहाँ पे भी आपको 100% सिलेबस तैयार करके, पहले स्कूल में होता था टेस्ट परीक्षा, वैसे ही बिल्कुल है सेंटअप एग्जाम। अब बात करते हैं कि फेल करने पे क्या होगा सेंटअप एग्जाम में। Bihar board की ऑफिशियल स्थिति माने तो यहाँ पे Bihar board स्पष्ट रूप से ऑफिशियली यही जानकारी देता है कि तैयार हो जाएं, सेंटअप में उत्तीर्ण छात्र ही वार्षिक परीक्षा में होंगे शामिल। अर्थात कि Bihar board का ऑफिशियल स्थिति यही बता रहा है कि अगर आप सेंटअप एग्जाम में फेल कर जाते हैं आपका एडमिट कार्ड जारी नहीं किया जाएगा। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं, क्योंकि सेंटअप एग्जाम आपके स्कूल के स्तर पर आयोजित होता है, तो सेंटअप एग्जाम में कोई भी फेल नहीं करता है। लेकिन फिर भी आपको यह सुनिश्चित करना चाहिए कि सेंटअप एग्जाम में आपका अच्छा अंक आए, क्योंकि जिन छात्रों का सेंटअप एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस होता है वही बोर्ड एग्जाम में भी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, उनका बोर्ड परीक्षा में भी अच्छा अंक आता है। तो आपको सेंटअप एग्जाम को बिल्कुल गंभीरता से लेना है, क्योंकि समझिए आपके सामने एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि फाइनल बोर्ड परीक्षा के जैसा एक बार पहले आपको प्रश्न पत्र हल करने का मौका मिल जाता है, जो खुद Bihar board के एक्सपर्ट के द्वारा सेट किया गया है, वही एक्सपर्ट जो आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के भी प्रश्न पत्र सेट करेंगे। अब बात करते हैं कि क्या सेंटअप एग्जाम के लिए कोई स्पेशल एडमिट कार्ड आता है, तो ऐसी बात नहीं है, क्योंकि सेंटअप एग्जाम आपके स्कूल के स्तर पर, जिस स्कूल कॉलेज में आपका नाम होगा उसी के स्तर पर आयोजित होता है, तो इसके लिए कोई भी स्पेशल एडमिट कार्ड जारी नहीं किया जाता है। अब बात करते हैं तैयारी कैसे करें, तो सेंटअप एग्जाम की तैयारी कोई स्पेशल करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि आपका जो सिलेबस है matric inter board परीक्षा 2022 का, वही same syllabus sent up exam का है, और जैसा प्रश्न वहां पे आता है आपके 100% सिलेबस से फाइनल बोर्ड परीक्षा में, वैसे ही आपका सेंटअप एग्जाम का भी बिल्कुल प्रश्न पत्र आता है। तो आपको क्या करना है कि बस अपना आप फाइनल बोर्ड परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो समझिए आप सेंटअप एग्जाम की तैयारी भी कर रहे हैं, तो इसके लिए कोई स्पेशल तैयारी की आवश्यकता नहीं होती। हाँ, परीक्षा के पहले कुछ मॉडल पेपर अगर आप सॉल्व करके जाएंगे तो सेंटअप एग्जाम में आपको किसी भी तरह की कठिनाई की सामना नहीं करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि Sent up exam 2022 kab hoga. तो पिछले साल का ट्रेंड देखें तो आप इंटर का सेंटअप परीक्षा हुआ था 14 अक्टूबर से, अर्थात कि अक्टूबर माह में, और वहीं पे मैट्रिक के परीक्षा हुआ था नवंबर माह में। तो इस साल भी Bihar board अक्टूबर से नवंबर मंथ के बीच में मैट्रिक और इंटर की सेंटअप एग्जाम कंडक्ट कर लेगा। उम्मीद करता हूं सेंटअप परीक्षा 2022 को लेकर आपका जो भी कंफ्यूजन था वो सभी कंफ्यूजन इस वीडियो के माध्यम से दूर हो गया होगा। और कोई जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।